ब्रिंदावन बिहारी लाल की, ब्रिंदावन बिहारी लाल की, कृष्ण कनहिया की, भारत माता की, भारत माता की लखनो पुलिस लाइन में, सिक्रिष्ण जनमास्टमी के, इस पावन आयोजन में, समारों में उपस्तित, उत्तर प्रदेश सरकार में, मंत्र मंडल के मेरे बरिष्ट सहयोगी, उपमुख्य मंत्री, सिप्रदेश पाठक जी, राज्य सभा के माननिय सांसद, और पूरु उपमुख्य मंत्री, डॉक्तर गनेश सर्मा जी, लखनों की महापौर, सिमती सुस्मा खड़कवाल जी, माननिय सांसद, सि संजय सीड जी, माननिय विधायक, डॉक्तर नीरज वोरा जी, सियोपिस सिर्वस्तो जी, मोकेस सर्मा जी, प्रदेश के मुख्य सचेव सिम पनोज कुमार सिंग जी, अपर मुख्य صचेव ग्रेश सिधीपक कुमार जी, पुलिस महाननिदेशक सिप्रसांत कुमार जी, प्रसासन और पुलिस के हमारे सभी अधिकारिकाण और उपस्तिक सभी सरधालुजन बैन और भाईयो आज आप सब के माध्यम से मैं प्रदेश वासियों को सिक्रिष्ण जन्मत्सों की फिरगे से बढ़ाई देता हूँ आप सब के प्रति अपनी मंगल में सुबकामनाई भी देता हो यह वर्ष भारत के सास्त्रों की माननेता के उनसार लीलाधारी भगवान स्री कृष्ण की 5251 जन्मत्सों का आयुचन है यह जो आयोजन है केवल आयोजन मात्र नहीं है विरास्त के साथ जोड़ते वे पिछले 5251 वर्षों से पुरे भारत का सनातन धर्मावलंबी इन आयोजनों के साथ जुड़ता रहा है और यहाँ एक मात्र आयोजन है जो थानों में जेलों में पुलिस लाइनों में इससी भव्यता के साथ आयोजित करके कानून विवस्ता और सुरक्षा के अपने अत्यंत महत्वपूर दाहित्वका निर्वन करने वाले पुलिस कार्मिकों के सुरक्षा से जुड़ेवे विभागों के एक महत्वपूर आयोजन के साथ जुड़ करके सिक्रिष्ण जन्मत्सों के इस कार्यक्रम के साथ उन्हें इस आयोजन के माध्यम से जुड़ा जाता है पैन और भाईयों हम सब जानते हैं कि भगवान स्री क्रिष्ण यद्यपी स्रीहरी विश्मु के एक पूर्ण अवतार के रूप में मानने है जन्म से ही उनकी लीलाओं का करम प्रारंब हुआ और यह माननेता है कि इस तरह धाम पर एक सो पचीस वर्स आठ महिने उन्होंने बिपीट करने के बाद अपनी लीला को स्वयम बिस्राम दिया एक लंबे समय तक उनकी लीलाओं को अलग अलग कारिक्रमों के माद्यन से हम लोग सुनते हैं प्रमाण के रूप में उन्हें प्रियोग करते हैं और स्रिमत भगवत गीता दुनिया का एक मात्र ऐसा पावन ग्रंत है जो युद्व भूमी में उन्हाने अपने सका और अपने सिस्वय अरजुन को जो अमर ग्यान दिया उसे आज स्रिमत भगवत गीता के रूप में हम लोग घर घर में उस ग्रंत की पूजा करते हैं यहां तक की भारत की न्याई पालिका भी उस ग्रंत की प्रती उतना ही सरदा का भाव रखती है जितना स्थनाचन धर्मावलं भी रखता है स्रिमत भगवत गीता को मौक्स ग्रंती भी माना गया है मौक्ती हम सब के लिए इमानता है कि जीवन में हर मनुष्य के ले जीवन के चार महत्वपूर पुरसार्त है धर्म अर्थ काम और मौक्स आधार सिला धर्म से प्रारम्ब होती है वहाँ अपने कर्मों के माध्यम से जो अर्थ का पार्चन करता है वहाँ उसकी कामनाओं की सिद्धी में जब वो उसका उप्योग करता है उसका उप्योग करता है तो उसकी मुक्स तिकामार्ग सुता प्रसस्त होता है यह एक सामाने मानिता है लेकिन सिमत भगवद गीता के लिए जो सबसे महत्वपूर देश है हर भारत वासी के लिए या अब देश आज भी हम सब को एक नई पेड़ना प्रदान करता है याद करिए आजादी के अम्रित महत्सो के मुख्य समारों को संबोधित करते वे देश के सस्थी प्रभानमंत्री जी ने देश भास्तियों से कहा था कि हम लोग देश के अम्रित महत्सो को आजादी के अम्रित महत्सो को मना रहे है लेकिन अम्रित महत्सों मात्र अम्रित महत्सों नहीं है हमें आगामी पचीस वर्सों की कारे योजना के साथ कारे करना है और पचीस वर्स की हमारी जो कारे योजना होगी ये कारे योजना ऐसी होगी जब 2047 में जो पीड़ी होगी उस समय की जो पीड़ी होगी उस समय हम उन्हें ऐसा भारत देंगे जो विक्सित भारत होगा जहार चेरे पर कुसाली होगी जिसे अपने भारत पर गौरव क्यन्व होती होगी कहीं कोई दुख नहीं होगा कहीं कोई दलिद्रता नहीं होगी कहीं कोई अराजकता नहीं होगी कहीं कोई बुंदागर्दी नहीं होगी हर हाथ को काम होगा हर खेत को पानी होगा और इस संकल्प के साथ जब हम आगे वढ़ेंगे 2047 के इस लक्स को प्राप्ट करने के लिए उनने पंच प्रण की बात कही थी पंच प्रण में जो सबसे महत्पूर्ण प्रण है वह है नागरिक क्रसब्यों का याद करिए सिमत भगवत गीता में भगवान कृष्ण भी अर्जुन से एक ही बात कहते है कि कर्मने वादिकार रस्ते मा फलेशु कदाचना के अर्जुन तुम कर्म करते रहो हम सा काम करेंगे इसके लिए हम लाब और हानी देखने का प्रियाद करते हैं और जब भी हम किसी कारे को करने के पहले लाब और हानी की चिंपा करते हैं तो हम उसके पूर्णे उसे बंचित हो जाते हैं याद रखना अच्छा करेंगे अच्छा फल प्राप्त करेंगे वुरा करेंगे उसके पाप से कोई हमें मुक्त नहीं कर सकता दुनिया की कोई तांगत नहीं मुक्त कर सकती अक्सर हमें कहते हैं कि हम गलत करेंगे लेकिन मंदर में जाके पैसा चड़ा देंगे लड़्टू चड़ा देंगे तो हमें मुक्ति मिल जाएगी इससे कभी नहीं हो सकता अगर पाप किया है तो इस पाप का भुक्त होगी हमें बनना ही पड़ेगा अच्छा किया है लोग कल हैं और इसलिए कर्म की पेड़ा है आज जब हम 5251 जन्मोत्सों के कारिक्रम के साथ प्रभुश्री क्रिष्ण के इस उत्सों के साथ जुड़ रहे हैं तो हर व्यक्ति के अपने नागरी कर्टब भी होंगे अक्षर हमारे बीच में दुविधा कहां से होती है आप किसी से भी बात चीद कर लीज़ेों किसी भी तब्के का हो किसी भी बात का हो वे बालक हो अधेर हो नौजवान हो बुजर्ग हो महिला हो फुरुस हो किसी भी प्रकार का ब्यक्ति हो अगर आप उससे देखेंगे वो अ अपने कर्दब्यों की चर्चा नहीं करता है। और कहता है, मुझे ये नहीं मिला, ये नहीं मिला, बक्चे एकसर परिवार में बोलते हैं, ये ये मिला, ये नहीं मिला, लेकिन अगर उसे अई भावक, पाठे करम के बारे में पूचने का प्रियास करता है, तो आप टालमटोल बहाना करता है याद करना जीवन में सफलता के लिए समाधान का मार्ग अपनाईए तो आप समाधान के निड़ाय की स्थिजि में पहुँच पाएंगे जब लग से समाधान होगा तो सफलता प्राप्त होगी और जब आप समस्या पे चिंतन करेंगे तो उसके लिए आपको दस बहाने मिल जाएंगे तालमटोल करते रहेंगे तालमटोल से समस्या का समाधान नहीं हो सकता है हमें समाधान की तरफ जाना पड़ेगा और समाधान के लिए बहाना नहीं चाहिए उसके लिए परिस्रम चाहिए उसके लिए पुरसार्त चाहिए उसके लिए कर्म चाहिए और उस कर्म की पेना सिमत भगवद गीता जैसा पवित्र गरंत जिसे प्रभु ने कुरुछेत्र में आमने सामने खड़ी सेनाओं की बीच में लाखों सेना खड़ी है दुनिया का एक मात्र गरंत होगा जो धार्मिक द्रिश से धर्म और कर्म दोनों की पिर्णा दे रहा हो लेकिन उसका जो अग्देश है वह रणभूई में दिया जाता है और रणभूई में दिया गया अग्देश सबसे महत्तुपूर कर्म का है और नहीं मुक्ति उस व्यक्ति को प्राप्त हो सकती है और इसलिए कर्म हमेशा भारतिये परंपरा ने भारतिये मनिसा ने कर्म को प्रधानता दी है आज मुझे प्रसंता है उत्तर प्रदेश पुलिस वन ने कर्म दिखाया खानिलाग की चिंता नहीं की पेडाम आया कि जि इस प्रदेश को सब्सिप्सनटी माल लिया गया था आज प्रदेश के साथ देश के विकास का ग्रोथ इंजन बन रहा है कानौन दिवस्ता का एक मॉडल प्रस्पूत कर रहा है आज प्रदेश के अंदर हरोर सुक और सांती है सद्भावना है परवर्तियोहार सांतिपूर तर सभी पुलिस लाइन में 75 की 75 पुलिस लाइन में सभी प्रदेश के 90 से दिक जेलों में यह आयोजन इसी पपिता के साथ आयोजित हो रहे हैं और बिना संकोच के हर विक्ति आ रहा है क्या यह संभू था आज से 10 साल पहले नहीं संभू था सरकारें डरती थी आयोजन करेंगे इसका क्या लाब होगा लाब और हानी से नहीं अपनी विरासत की प्रति गौरव के नभूती हम सब के मन में होनी चेहें विकास उस विरासत का संभान करते हुए हम आगे वढ़ाएंगे लेकिन उसके लिए उस प्रकार की प्रियास भी हो होने चाहिए और प्रियास हुए आज प्रिणाम हम सब के सामने हैं और आज के असौसर पर मैं आप सब को इसी बात को कहूंगा पंच प्रण में नागरिक करतव्यों के प्रति हम सब को जो जिस शेत्र में हैं चात्र हैं को अध्यन करें करमचारी है वह अपने भीड में अपने उत्तर दाहिल्पा का निर्वन तो करें कुछ नयापन करने का प्रियास भी करें सामाने नागरिक है वह भी अपने फिड में कुछ अच्छा करने का प्रियास करे और हम सब के सामने एक ही लक्से होना चाहिए कि मेरा हर कार्य, मेरा हर कर्म, मेरा हर काम देश के नाम होगा देश के लिए करूँगा, देश के लिए जीऊंगा, देश के लिए सब कुछ समर्पित करूँगा अगर इस भाव के साथ हम कारिक करेंगे तो प्रभु की किरपा भी हम पर बराबर बनी रहेगी आज के सौसर पर एक बार फिर से आप सब को सिक्रिष्ण जन्मत्सो का कारिकरम आज यहां पर पुरिप्रदेश भर में हर अस्तर पर सरकारी अस्तर पर भी और विविन संगठनों के अस्तर पर भी और घर घर में भी यायुजन हो रहा है कि मेरा सौवाग्य है मैं कल ही मत्रा बिरंदावन में गया था कल मैं मत्रा में था आज सुवे में सिर्क्रिष्ण जन्म भूई पर दर्सन करने का सौवाग्य प्राप्त हुआ कल मुझे स्रीपांगी पिहारी मंदिर में दर्शन करने का मुझे औसर प्राप्त हुआ था क्या सरदावाव है लोखों की संख्या मैं सरदालू आज मत्रा ब्रिंदावन में आकर के सरदावाव के साथ दर्शन कर रहे हैं उत्सों के साथ सेवागी हो रहे हैं बिना किसी सायता के लोग आकर के वहाँ पर सुभिता है नहीं है इसकी प्रवा के वैगर पुरे सर्दावाव के साथ जूमते वे, गाते वे, भजन करते वे वहाँ पर जुड़े वे हैं और ये द्रिष्य, मत्रा, बृंदावन के साथ साथ पुरे प्रदेश के अंदर हर एक जगे देखनी को मिलना है मैं इस आउसर पर आप सब को हिर्दे से बढ़ाई देता हूं अपनी मंगल में सुबकामनाई देता हूं और विस्वास वेक्ट करता हूं कि प्रभु के बताए मार्ग का नुशन करते वे हम सब अपनी जीवन को आगे बढ़ाने का कारिक करेंगे आप सब के जीवन में प्रभु इसी प्रकार से किर्पा बनाए रहें इसी विस्वास के साथ मैं आप सब को सिकिष्ण जन्मास्तिमी की हिर्दे से बढ़ाई और मंगल में सुबकामनाई देता हूं धन्यबाद जैहि झाल